जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का स्पोर्ट्स की श्रृंखला में। इस श्रृंखला के अंतर्गत हम चर्चा कर रहे थे Olympic की। आपको बता दें, इसके पहले वाले पार्ट में हमने Olympic के अतीत से वर्तमान की यात्रा का अध्ययन किया। हमने Olympic से जुड़े हुए सारे महत्वपूर्ण बिंदुओं को कवर किया। इस वीडियो में हम बेसिकली काम करने वाले हैं Olympic के चंद महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में। आपको बता दें, Olympic में बहुत सारे महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो कि उनसे जुड़े हुए हैं और एग्जाम के लिहाज से भी महत्वपूर्ण हैं। बहरहाल हमारा प्रयास होगा आपको उन बहुत सारे महत्वपूर्ण तथ्यों में से बहुत ही कम महत्वपूर्ण तथ्य दिए जाएं ताकि जो परीक्षा में पॉइंट टू पॉइंट पूछा जाता है वो आपसे बन जाए। अर्थात दोस्तों, हमारा प्रयास होगा कि जो लूसेंट की श्रृंखला में स्पोर्ट्स में हमने देखा कि स्पोर्ट्स में जो बहुत सारे फैक्ट दिए गए हैं या जो एक चार्ट दिया गया है, उस चार्ट को कैसे पढ़ना है, कैसे हमें उसे कवर करना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, आपको नज़र आ रहा है लूसेंट का वही स्पोर्ट्स का भाग, जिसमें एक टेबल है Olympic खेल आंकड़ों में, उनसे जुड़े हुए सारे आंकड़े वहाँ पर हैं। कौन सा Olympic कब हुआ, तो क्या-क्या महत्वपूर्ण है, क्या-क्या हमें पढ़ना है, वो सब हम इसमें देखने वाले हैं। क्योंकि देखिए, इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, एक विद्यार्थी के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है कि उसे ये बता दिया जाए कि भाई क्या छोड़ना है। पढ़ने को तो ऐसा है कि देखो हमने कहा पढ़ लीजिए सारा, आपने पढ़ लिया, वो नहीं महत्वपूर्ण है, आपको क्या छोड़ना है ये इंपॉर्टेंट है। तो चलिए ठीक है, हम इसका प्रारंभ करें बिना समय गवाए। आपके सामने टेबल है, इस टेबल को जब आप गौर से देखते हैं तो आप पाते हैं यहाँ पहला दिया हुआ है 1896 एथेंस यूनान, यानी कि जो पहला Olympic है और आधुनिक Olympic वो अठारह सौ छियानवे में यूनान में हुआ। फिर आप देखेंगे चार चार वर्षों के अंतराल में क्रम से यहाँ पर टेबल में सन वगैरह दिए हुए हैं, कौन कब कहाँ पर हुआ ये सब दिया हुआ है। तो क्या हमें सारा कुछ पढ़ना है? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, हमें सब कुछ नहीं पढ़ना। हमें तो सबसे पहले किस अप्रोच में काम करना है आप उसे देखिए। हमें सबसे पहले कौन सा पहला हुआ 1896, उसको देख लीजिए कहाँ पर हुआ, तो यूनान के एथेंस में हुआ, that's it, ठीक है। और बहुत ज़्यादा होने पर अगर यहाँ से कुछ देखना है तो वो ये कि टोटल कितने देशों ने भाग लिया, तो 14, और कितने स्वर्ण पदक थे, कितनी प्रतियोगिताएं वगैरह, ये सारी चीज़ें, तो 43 वगैरह, that's it, है ना। वो रेयर कंडीशन में पूछा जाएगा, वैसे नहीं पूछा जाएगा। सामान्यतः आपका पहला पूछा जाएगा तो आंसर है यूनान का एथेंस, ये आपका कंप्लीट होता है। नेक्स्ट, अब इस टेबल में आप सबसे लास्ट में जाइए, तो आप लास्ट में जाएंगे तो एक तरफ आप देखेंगे इसमें एक सीक्वेंस इसे दिया गया है, तो 35 आपका आता है 22032 में, यानी कि 2032 में जो Olympic होंगे वो कौन से क्रमांक के होंगे, वो 35वें क्रमांक के होंगे, ठीक है। तो इससे क्वेश्चन आपसे कैसे बनने वाले हैं उसको आप देखिएगा। आगामी 2032 में या 2024, अब जैसा हम देख रहे हैं अभी 24 चल रहा है, ठीक है, 24 का कब कहाँ, फिर इसके बाद में 28 का, फिर इसके बाद में 32 का, ये तीनों इंपॉर्टेंट है और तीनों आप देखेंगे अभी प्रस्तावित चल रहे हैं। तो 24 का कहाँ पर होना है दोस्तों, ये होना है पेरिस फ्रांस में, 28 का लॉस एंजल्स अमेरिका, इसके बाद में आप देखेंगे ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया। तो ये सब आपका महत्वपूर्ण है और इसमें देखिए नीचे लिखा हुआ है तीसरी बार ऑस्ट्रेलिया में ग्रीष्मकालीन Olympic होगा, थर्ड टाइम। तो ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। तो ये तीनों को आप पढ़ लीजिएगा कि भाई 24 वाला कहाँ पर, पेरिस में, 28 वाला लॉस एंजल्स अमेरिका में, और इसके बाद में 32 वाला आपको देखने मिलेगा ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में। तो वहाँ आपका 33, 34, 35 ये तीन Olympic लाइन से कंप्लीट होते हैं, ये आपको पढ़ने हैं। इसके बाद और क्या देखना है इस टेबल में, तो देखिए और इसमें हमें देखना है, आप देखेंगे कुछ एक दफ़ा हमें ऐसे देखने मिल रहा है कि ये Olympic नहीं हुए, स्थगित हुए। जैसा कि आपको देखने मिल रहा है प्रथम विश्व युद्ध के कारण Olympic स्थगित होते हैं कब, तो ये आपको देखने मिलता है 1916 में। देखिए आपको यहाँ पर बता दें दो तीन इंपॉर्टेंट जानकारियाँ, वो ये है कि भाई वर्ल्ड वॉर हुआ, ठीक है, और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के कारण आप देखेंगे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब हो रहा है, अच्छा पहले तो आप ये देखिए, ठीक है, वर्ल्ड वॉर आप देखेंगे तो आपको देखने मिलेगा फर्स्ट और सेकेंड। फर्स्ट कब हो रहा है दोस्तों, फर्स्ट हो रहा है 1914 से लेकर के 1918 तक चला, और सेकंड वाला 1939 से लेकर के 1945 तक चला। तो अब 1914 से 18 के बीच में जो Olympic पड़ेगा वो नहीं होगा, और इस बीच में नहीं। क्यों भाई, पूरा विश्व विश्व युद्ध में प्रभावित है, वहां लगा पड़ा है, और इस बीच में कैसे आप एक बहुत बड़ा खेल महोत्सव आयोजित करा सकते हैं, असंभव, मुश्किल है, ठीक है। आप अपने से अंदाजा लगाइए, ये संभव है क्या कि बाहरी आक्रमण हो जाए घर पे, मतलब पड़ोसियों से युद्ध हो जाए, कॉलोनी में लड़ाई हो जाए पिताजी की, या मान लीजिए किसी की भी, ईश्वर करे ना हो पर मान लीजिए हो जाए, तो ऐसा संभव है कि आप घर के अंदर में लगे हुए अपने गेम वगैरह में? असंभव, ठीक है। तो बस वैसा ही है कि कैसे हो सकता था उस दौरान इतना बड़ा खेल का आयोजन जब विश्व युद्ध हो रहा है, तो उस समय पे क्या हुआ, स्थगित हुआ। कब स्थगित हुआ भैया, तो 1916 में स्थगित हुआ। अरे हम देखते हैं बहुत आसान है, कब से प्रारंभ हुआ, 1896 से प्रारंभ हो रहा है। 6 के बाद में 4 ईयर में आपका क्या आ जाएगा भाई, 1900 आ जाएगा, 1904 आ जाएगा, फिर 8 आ जाएगा, फिर 12 होगा, फिर उसके बाद 16 होगा। तो 1916 पड़ रहा है किस बीच में, 14 से 18 तो नहीं हुआ, फिर 20 में हुआ, फिर ऐसे चलते चले जाएंगे आपको तो 24 मिलेगा, 28 मिलेगा, 32 मिलेगा, 36 मिलेगा, उसके बाद 40, फिर 44, फिर 48। अब आप देखिए इस बीच में 39 में 1940, 1940 वाला नहीं होगा और 1944 वाला नहीं होगा। तो ये कब कब स्थगित हुए वो लिस्ट आपके यहाँ सामने है। तो एक क्वेश्चन इससे भी बनते हैं कि निम्नलिखित में से कब कब Olympic नहीं हुए, स्थगित हुए, ठीक है। तो कब कब स्थगित हुए भैया, तो आपका इसका आंसर एकदम क्लियर है कि 1916 और 1900 आपके 40 और 44, तो ये तीन बार जो है Olympic स्थगित हुए। आपको बता दें Olympic एक और बार स्थगित हो रहा था 2020 वाला टोक्यो Olympic, लेकिन ये है कि वो स्थगन के पश्चात जो है उसको 2021 में कंडक्ट करा लिया गया। तो ये क्वेश्चन ये भी एक यूनिक तरीके से बनेगा कि निम्नलिखित में से कब Olympic स्थगित होने के पश्चात जो है उसको कंडक्ट करा लिया गया, अदरवाइज जब जब स्थगन हुआ है उसको दोबारा नहीं कराया गया, वो वाला खत्म। आप आगे बढ़ेंगे अब। तो ये आपके टेबल में महत्वपूर्ण जो बिंदु हैं जो आपको पढ़ने हैं वो हमने बताए। इसके अलावा अब और क्या पढ़ना है, तो देखिए सभी जितने भी जहाँ जहाँ हुए हम उसको उठाते हैं और उनसे जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्यों को इसमें रिलेट करते हुए आगे बढ़ते हैं। जैसा कि लूसेंट यदि आप उठाएंगे तो उसमें आपको देखने मिल रहा होगा कि कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्य करके आपका पूरा लाइन से पूरे फैक्ट दिए गए हैं। उसके बाद में अगले पेज में आपको टेबल देखने मिलती है और उस टेबल के ऊपर भी कुछ महत्वपूर्ण तथ्य दिए गए हैं, तो उन्हें वैसे ना पढ़ते हुए इस टेबल के साथ में उसको लिंक करते हुए हम पढ़ेंगे और जो भी अलग से हमारा छूटता है हम उसको कवर करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो फाइनली अब आपके सामने यहाँ पर टेबल दी हुई है 1896 एथेंस यूनान, ये पहला वाला Olympic है। और इस Olympic में आपको बता दें, देखिए क्या इंपॉर्टेंट है भैया, तो इसमें इंपॉर्टेंट है आपको केवल और केवल आयोजन स्थल पढ़ना, उसके अलावा आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है, कुछ भी मत पढ़ो, आप छोड़ दो, ठीक है।
दूसरा हमें देखने मिलता है 1900 के पेरिस फ्रांस में। अब देखिए दूसरे वाले में क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट, ठीक है, आपका उसी टेबल में ऊपर में आपका दिया हुआ है, ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं लिखा हुआ भारत की ओर से Olympic खेलों में भाग लेने वाला प्रथम भारतीय खिलाड़ी एक आंग्ल इंडियन थे, एंग्लो इंडियन थे नॉर्मन प्रिजॉर्ड, जिसने 1900 के द्वितीय Olympic में भाग लिया और एथलेटिक्स स्पर्धा में दो रजत पदक प्राप्त किए। इन्होंने दो मेडल लेकर के आए थे ये, ठीक है। तो देखिए याद रखने का तरीका बहुत आसान। पहली बात कि आप 1900 के Olympic में जा रहे हैं, ठीक है, मतलब सेकंड Olympic में जा रहे हैं, तो सेकंड में जा रहे हैं तो, तो ये हो गया आपका कि आप दो मेडल इसमें लेकर के आ रहे हैं। आपका नाम है नॉर्मन प्रिजार्ड और आप कौन है, आप एक एंग्लो इंडियन हैं, आंग्ल भारतीय। सबसे पहले तो ये क्लियर रखिएगा कि एंग्लो इंडियन क्या होता है। आप कमेंट बॉक्स में बताइए एंग्लो इंडियन क्या होता है, हम नेक्स्ट पार्ट में उसका आंसर आपको देंगे, ठीक है। एंग्लो इंडियन कौन होते हैं यदि आप बता पाएँ तो ज़रूर बताइए। नेक्स्ट आप इसमें पाएंगे तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा कि भाई पहली बार भारत की ओर से एक खिलाड़ी गया जिसका नाम है नॉर्मन प्रिजॉर्ड, जो कि एक आंग्ल भारतीय है, जिसने दो रजत पदक प्राप्त किए। नोट कर लीजिएगा ये दोनों रजत पदक 200 मीटर दौड़ में थे। 200 मीटर की एक स्प्रिंट दौड़ थी जिसमें इन्हें सिल्वर मिला था और इसके अलावा 200 मीटर की एक बाधा दौड़ थी। बाधा दौड़ का मतलब होता है उसमें हर्डल्स लगे होते हैं, तो वो दौड़ भी इन्होंने सिल्वर के साथ में कंप्लीट की। तो ये आपका यहाँ पर कंप्लीट होता है। इसके अलावा इसी से जुड़ा हुआ एक और महत्वपूर्ण मुद्दा है और वो ये कि 1900 इतिहास का पहला ऐसा Olympic है, ठीक है। 1900 का Olympic कहाँ हो रहा है? पेरिस फ्रांस में हुआ है और इतिहास में पूरे अब तक के Olympic इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ कि क्रिकेट को सम्मिलित किया गया और वो अंतिम बार भी था, ठीक है। ये इंग्लैंड के अपने विचार प्रस्तुत करने के चलते था। इंग्लैंड ने ऐसे बातें सामने रखी थी कि भाई आप इसमें क्रिकेट को भी सम्मिलित कीजिए, ठीक है, एक खेल के रूप में, तो क्रिकेट को भी सम्मिलित किया गया और वो पहला और अंतिम था। चूंकि अब अंतिम भी क्यों था, देखिए उसके भी पीछे का एक कारण है। क्रिकेट एक बहुत लंबा समय लेता है, ठीक है, और उस समय पे तो 60-60 ओवरों का मैच हुआ करता था, तो वो पूरा पूरा दिन तक उसी में बिजी हैं, तो कैसे कंडक्ट करा पाएंगे, तो ये एक प्रमुख कारण। इसके अलावा 1900 का पेरिस Olympic इतिहास में अपने अपने आप में एक अनोखा रिकॉर्ड रखता है, वो भी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। वह एकमात्र ऐसा Olympic आयोजन था जिसमें जीवित कबूतरों को शूटिंग स्पर्धाओं में लक्ष्य के रूप में सम्मिलित किया गया। मतलब आप समझ पा रहे हैं, शूटिंग के लिए जीवित कबूतरों को छोड़ा गया और उसके बाद उस पर निशाना लगाया गया। ये गलत था, निश्चित तौर पर गलत था। हालांकि फिर बहुत जल्द इस पर काम किया गया और अब आर्टिफिशियल तौर पर आपको सामने मिल रहे हैं निशाने वगैरह लगाने के लिए, ठीक है, पर वो एक इतिहास में एकमात्र था, पहला था और अंतिम था, उसके बाद ऐसे स्टेप नहीं उठाए गए। तो ये आपका 1900 से देखिए तीन आंकड़े जुड़े हुए आपको देखने मिले, तो ये तीनों आपको नोट डाउन करने हैं या बुक में अवेलेबल है तो उसे हाईलाइट करना है, उसी टेबल के जस्ट ऊपर में आप देख पा रहे हैं। नेक्स्ट, इसके बाद हम देखते हैं 1904 का सेंट लुइस यूएसए में हुआ। देखिए इसे आप मत याद रखिए, छोड़ दीजिए, चल जाएगा आपका काम, ठीक है। इसमें भारत नहीं है, 8 में भी भारत नहीं है, 12 में भी भारत नहीं है, ठीक है। 16 का तो हुआ ही नहीं, 16 का तो स्थगित हो गया है, ठीक है। किस कारण से स्थगित हुआ? ये स्थगित हुआ है आपके फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के चलते, ठीक है। और 1920, 1920 वो Olympic होगा जब पहली बार भारत भाग ले रहा है, ठीक है, एक टीम के रूप में, एक टीम के रूप में, क्योंकि वहां पर 1900 में क्या हुआ था, 1900 में एक बंदा चला गया था नॉर्मन पिजॉट, ठीक है, वो उसके मन की उपस्थिति की जाना है भाई, पर भारत की टीम के तौर पे आप नहीं गए, भारतीय एक टीम के रूप में, एक दल के रूप में पहली बार 1920 में पहुंचते हैं। तो यहाँ से हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि आपका, ठीक है, 1916 से इंपॉर्टेंट हो जाएगा बेसिकली। मैं तो कहता हूँ अगर आप इसे सही ढंग से देखना चाहेंगे तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, तो 1896 इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एथेंस यूनान। दूसरा 1900 Olympic इंपॉर्टेंट है, पेरिस वाला, फ्रांस वाला, चूंकि यहाँ पे भारतीय एक गया हुआ है, दो सिल्वर लेकर के आता है। इसके अलावा क्रिकेट पहली बार और लास्ट बार हुआ। इसके अलावा पहली बार इतिहास में इतना दुखद हुआ कि कबूतरों को, जिंदा कबूतरों को उड़ाया गया और उन पर निशाने लगाए गए। इसके बाद हम देखते हैं 4, 8, 12, सारा आप छोड़ते चले जाइए, 16 इंपॉर्टेंट होगा। 16 कहाँ होना था ये इंपॉर्टेंट नहीं है, जर्मनी वगैरह, आपके लिए 16 इंपॉर्टेंट ये है कि भाई 16 नहीं हो पाया, that's it, 1916। Next 16 के बाद कब कब नहीं हुआ, तो 40 और 44 में भी नहीं हुआ, किसके कारण नहीं हुआ, due to first and second world war. Next आगे हम बढ़ते हैं, आगे हमारे लिए अब इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है 1920 का एंटवर्प Olympic. आपने पहले वाले पार्ट को यदि ध्यान से पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा मैं बार-बार वहां पर कह रहा था जब आदर्श को हम अपना रहे थे, इनके जो ध्वज थे या इनके जो इत्यादि मशाल वगैरह हैं, तमाम चीज़ें हैं, मोटो है, उद्देश्य है, सिटियस, अर्टियस, फार्टियस और टुगेदर। तो हमने उसमें बार-बार हमने वहाँ पर इसका जिक्र किया कि 1920 का एंटवर्प Olympic कुछ तो खास है, कुछ तो वजह है। तो वजह है दोस्तों, भारतीय दल पहली बार इसमें आ रहा है। आप इसमें स्पष्ट तौर पर देख सकते हैं, ये फैक्ट उसी टेबल के ऊपर लिखा गया है। भारत ने सर्वप्रथम 1920 को Olympic में अपने खिलाड़ियों का दल भेजा। इस दल में 2 पहलवान, 2 एथलीट और एक प्रबंधक थे, यानी टोटल 5 लोग थे, ठीक है। और इन 4 खिलाड़ियों में Phadipa Darepa Chhagule, most of the important, Phadipa Darepa Chhagule, इन्होंने क्या किया, इन्होंने मैराथन में 19वां स्थान प्राप्त किया। भारत को कोई पदक तो नहीं मिल पाया, ऐसा कुछ भी नहीं था, ठीक है, लेकिन ये था कि भाई चलो पहली बार भारत गया और गया तो गया। सबसे इंपॉर्टेंट फदीपा डरेपा छागुले, उन्होंने 19वीं रैंक हासिल करी मैराथन में और इस तरीके से भारत के वो फर्स्ट मैराथन धावक हुए। Most of the important question, Bharat के पहले मैराथन धावक कौन? फदीपा डरेपा छागुले, ठीक है, ये आपका हुआ क्लियर। इसके अलावा आपको यहाँ पर बता दें, आगे जब हम बढ़ते हैं इस टेबल में, अब हमारे लिए देखिएगा 24 वगैरह जो है, 24 इसे नहीं आपको पढ़ना है, भारत का इसमें कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। 28 भारत वहाँ है, इसका मतलब ये नहीं कि भारत नहीं है, भारत है, 19 में भी है, मतलब 1920 में भी है, 24 में भी है, पर भारत जीत नहीं रहा है अभी, ठीक है। अब आप देखिए 1928 का एम्स्टर्डम Olympic, ठीक है, एम्स्टर्डम Olympic क्यों इंपॉर्टेंट है भाई, आपको बता दें, ठीक है। देखिए आंकड़े नहीं पढ़ने हैं, जो टेबल में और आंकड़े दिए हैं वो सब हमें नहीं पढ़ने हैं, मैं बार बार कह रहा हूँ क्या पढ़ना है मैं वो बता रहा हूँ, ठीक है भाई। तो आप यहाँ देखेंगे ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि एम्स्टर्डम Olympic में प्रथम बार मसाल प्रज्वलित होती है। 1928 का Olympic वो पहला Olympic है जब पहली बार मसाल प्रज्वलित की जा रही है। और कहाँ से की जा रही है, हमने फर्स्ट पार्ट में पढ़ा हुआ है, ओलंपिया शहर के हेरा मंदिर के सामने सूर्य की किरणों से प्रज्वलित करके और आयोजन स्थल तक इसे ले जाया जाता है। अब इसमें इंपॉर्टेंट यह है कि भारत ने पहली बार हॉकी में गोल्ड जीता। Most of the important, Bharat ने पहली बार हॉकी में गोल्ड जीता कब? 1928 में, ठीक है। आप इसे नोट कर लीजिएगा, आप इसे देखिए, उसमें समझिए और धीरे-धीरे अभी आगे बढ़ने दीजिए क्लास को, और आप देखेंगे हम इस पे भी चर्चा करेंगे। हम भारत के पूरे मेडल्स को भी बहुत आसान तरीके से याद रखेंगे, ठीक है। सारा कुछ आपके दिमाग में सेट हो जाएगा, बस आपको इसमें बने रहना इस पूरी श्रृंखला में। आगे बढ़ते हैं दोस्तों हम, तो 28 हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत ने पहली बार हॉकी में गोल्ड जीता, ठीक है। अच्छा, टीम के कप्तान कौन थे, ये इंपॉर्टेंट है, तो आप नोट कर लीजिएगा। टीम के कप्तान थे जयपाल सिंह मुंडा। जयपाल सिंह मुंडा टीम के कप्तान थे, हॉकी टीम के। मतलब आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है जयपाल सिंह मुंडा का संबंध किससे है, तो हॉकी से है। अब देखिए एक बहुत बढ़िया चीज़ आपको यहाँ पर बताते हैं, ठीक है, पर उसके पहले आप लूसेंट में ही आप एक आध दो पेज पलटाएंगे तो आपको एक टेबल मिलेगी जिसमें Olympic पदक में भारत का पूरा कुछ इस हिसाब से, जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, पूरा ब्यौरा है, ठीक है, भारत का। अब आप इसमें जब गौर से देखते हैं तो आप पाते हैं कि 1900 Olympic जिसमें हमारे सामने दो सिल्वर हैं, दो एथलेटिक्स में सिल्वर हैं, लाने वाला बंदा कौन? नॉर्मन प्रिजॉर्ड, एंग्लो इंडियन, एक 200 मीटर दौड़ में और दूसरा 200 मीटर की बाधा दौड़ यानी कि हर्डल्स में। दूसरा इसके बाद में हमें जो अब मेडल मिल रहा है वो मिल रहा है 1928 में हॉकी में। अब इसको आप सीक्वेंस से देखते चले जाइएगा, ठीक है, ये आपका बिल्कुल कवर हो जाएगा। भाई 1928 में हमको मिल रहा है, ठीक है, 28 के बाद में अगला होगा 1932 में हमको मिलेगा, ठीक है, फिर उसके बाद में और नेक्स्ट कब होगा, 1936 में मिलेगा। अब आप पाएंगे कि 1940 और 44 यहाँ पे तो होना ही नहीं है क्योंकि ये हो गए हैं स्थगित, ठीक है। फिर इसके बाद में दोस्तों आप आगे बढ़ेंगे तो अब आएगा 1948, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ छप्पन, ये वो हैं जिसमें हमें मेडल मिला। मतलब कि शुरुआती तीन में हमें मेडल मिला और फिर उसके बाद के तीन में मिला, बीच के जो दो नहीं हुए उसके स्टार्टिंग के आगे के तीन में हमें हॉकी में गोल्ड मेडल मिलता है और बाद के तीन में मिलता है। फिर 1960 वाले में हमें हॉकी में मेडल नहीं मिल पाता है, हमें मेडल मिलता है पर गोल्ड नहीं मिलता है। इधर पे हमने जीता क्या, सिल्वर। तो गोल्ड किसने जीता भैया, तो आपको बता दें कि पाकिस्तान वहां पे क्या जीतता है, गोल्ड जीत लेता है, ठीक है। ये सारी स्टोरी पढ़ेंगे अभी, समझेंगे। फिर 1964 में भारत फिर से एक बार फिर से यहाँ पे गोल्ड जीत पा रहा है। आप देखेंगे इस टेबल में आप देख पा रहे हैं प्रॉपर तरीके से 1964 में हमें फिर से हॉकी में गोल्ड मिलता है और इसके बाद में 68 72 में हमें कुछ भी नहीं मिल पाया, मतलब गोल्ड वगैरह नहीं मिल पाया। 72 इसमें हम कहाँ चले गए, हम चले गए और पीछे ब्रॉन्ज में चले गए, ठीक है। आप लाइन से देखेंगे हमें यहाँ पे ब्रॉन्ज मिल रहा है हॉकी में। और फिर उसके बाद 1980 में हम फिर से जीतते हैं गोल्ड। तो ये सारी चीज़ें आप इसको आप समझने का प्रयास कीजिएगा कि भारत को कुल कुल कितने गोल्ड मिले, कुल कितने गोल्ड, ठीक है, हॉकी में। तो आपको यहाँ देखने मिलेगा आठ गोल्ड अब तक मिल चुके हैं। आप लाइन से इसमें देखेंगे तो आपको आठ गोल्ड इसमें देखने मिल रहे हैं, पहला अट्ठाईस में, बत्तीस में, छत्तीस में, फिर उसके बाद अड़तालीस, बावन, छप्पन और उसके बाद में चौंसठ और अस्सी।
याद रखने का तरीका बहुत आसान, जब दो बार नहीं हुए उसके पहले आपने तीन बार जीता, उसके बाद आपने तीन बार जीता, उसके बाद 1960 में क्या हुआ, पहली बार ऐसा हो रहा है कि पाकिस्तान जीत गया गोल्ड, और फिर उसके बाद में चौंसठ में हमने फिर से जीत लिया, और फिर अड़सठ और बहत्तर में हम फिर से नहीं जीत पाए, हम ब्रॉन्ज में चले गए, ठीक है, और अस्सी में हमने फिर से गोल्ड जीता। तो इस तरीके से हमारी ये टेबल का एक महत्वपूर्ण मसला क्लियर होता है। ये भारतीय जो गोल्ड वाली मसला है, हॉकी का जो गोल्ड है, वो हम यहाँ पे चर्चा कर रहे थे। इसके अलावा और भी बहुत कुछ है, इसको हम पढ़ेंगे। अभी फिलहाल हम रिटर्न होते हैं उसी टेबल में जहां पर हम थे, पहले हम उसको कवर करें। देखिए सारी कुछ चीज़ें सीक्वेंस से कवर होनी चाहिए, ठीक है। तो उसमें जब हम देखते हैं एक बार फिर से, तो हम पाते हैं कि भाई हम थे कहाँ, 28 में, एम्स्टर्डम Olympic. एम्स्टर्डम में पहली बार मसाल जलाई गई। अब देखिए समझिए कितना आसान है, भाई भारतीय लोग हैं, ये याद रखने का तरीका, ठीक है, भारतीय लोग हैं, भारतीय संस्कृति में ये प्रथा है कि किसी भी शुभ काम के पहले आप दो अगरबत्ती जलाएंगे, ठीक है, दिया वगैरह जलाएंगे। अब जब मसाल जलती है तो हमारे देवता खुश हुए, हम जीते भाई 28 में, ठीक है, ये याद रखने का तरीका। 28 में हम जीते, हॉकी का जीते गोल्ड, फिर उसके बाद 28 के बाद में 28 में जीते, फिर उसके बाद 32 जीतते हैं, 36 जीतते हैं, लगातार हुए नहीं, नहीं तो हम लगातार जीते। देखिए इसका एक और प्रमुख कारण है, मैं आपको बता दूं, जो जेन्युइन रीज़न है वो ये है कि हमारे पास टीम थी और ज़बरदस्त टीम थी, शानदार टीम थी। आपको बता दें कि 1928 वो Olympic है जहां पर हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद एक यंगेस्ट प्लेयर के रूप में सम्मिलित होते हैं। इनसे जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिन्हें आप नोट कर लीजिएगा। देखिए इन्हें हॉकी के जादूगर कहा जाता है, विजार्ड ऑफ हॉकी। इसके अलावा मेजर ध्यानचंद इनका नाम है। मेजर मेजर एक्चुअल में इसलिए क्योंकि ये सेना में थे। आपको बता दें ध्यानचंद इनका नाम बाद में पड़ा, ध्यानचंद नाम पड़ा उसका कारण ये था क्योंकि ये सेना में थे, दिन भर तो अपना जॉब वगैरह करते थे, ठीक है, अपने काम करते थे, और रात में चांद के उजेले में, ठीक है, क्योंकि उस समय पे कोई ऐसा लाइट वगैरह तो थी नहीं, तो रात में वो क्या करते थे, उसमें अपना हॉकी की प्रैक्टिस किया करते थे। आप सोचिए रात में वो हल्का जो उजेला होता है, चांदनी जो होती है, उसमें वो प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो उसमें बड़ा ध्यान लगा के काम करना पड़ता है। ऐसे इसका नाम भाई हम देखते हैं क्या पड़ा इनका नाम, इनका नाम ध्यानचंद पड़ता है। तो मेजर ध्यानचंद हॉकी के जादूगर, इनसे जुड़े हुए और महत्वपूर्ण तथ्यों पर हम आएंगे। बहरहाल अभी हम आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं उन्नीस सौ बत्तीस, उन्नीस सौ बत्तीस में भी भारत को Olympic में हॉकी में गोल्ड मिल जाता है। फिर आते हैं 36 में। जब आप 36 में पहुंचते हैं तो 36 का आप देखते हैं कहां पर हो रहा है। 36 हो रहा है बर्लिन में, ठीक है, जर्मनी। बर्लिन से जुड़ा हुआ एक और महत्वपूर्ण तथ्य था, Olympic मसाल के आधुनिक स्वरूप को अपनाया गया। आधुनिक जो मसाल है उसको 1936 बर्लिन जर्मनी के Olympic में ही अपनाया गया। देखिए यहां पर महत्वपूर्ण है कि भारत ने Olympic में गोल्ड तो जीता ही जीता, किसे हरा कर जीता, तो जो मेजबान है, यानी कि कौन, जो आयोजक देश है, कौन, किस, कौन आयोजित करा रहा है, जर्मनी, जर्मनी को हराया। और आपको बता दें 1936 वो ईयर है जब जर्मनी में हिटलर था। हिटलर ने इस मैच के बाद मेजर ध्यानचंद, जो कि उस समय पे कप्तान थे, देखिए 28 में एक यंगेस्ट प्लेयर, फिर उसके बाद 32 में भी एक प्लेयर के रूप में थे और 36 में ये कप्तान हो चुके थे, हॉकी के कप्तान मेजर ध्यानचंद। मेजर ध्यानचंद को हिटलर ने एक ऑफर दिया था और वो ऑफर ये था कि आप भारत छोड़िए, आप जर्मनी की टीम में आ जाइए, इन बच्चों को सिखाइए, हमारी टीम को मजबूत कीजिए, हम आपको इसमें सेना में बहुत सारे रैंक देंगे, मानक पद वगैरह देंगे, इसके अलावा एक ठीक ठाक अमाउंट, जो कि उस समय पे बहुत कुछ होता था। क्यों? क्योंकि भारत उस समय पे क्या है, आप देखेंगे भारत कहीं ना कहीं गुलाम ही है, ठीक है, हमें आज़ादी मिली नहीं है। 1936 का दौर चल रहा है और मेजर ध्यानचंद के सामने एक बहुत बड़ा ऑफर था उस समय पे, ठीक है, इंटरनेशनल लेवल का ऑफर आया था भैया वो, ठीक है। प्लेसमेंट अगर हम देखें जो आधुनिक समय पे जॉब प्लेसमेंट होती है, ठीक वैसी स्थिति थी। बहरहाल उन्होंने इस ऑफर को ठुकरा दिया। तो अब आप यहाँ पे क्या पाते हैं, आप यहाँ पे पाते हैं देखिए देश के लिए उनका समर्पण। और आपको यहाँ पर बता दें उनसे जुड़ा हुआ एक और महत्वपूर्ण मुद्दा है वो ये कि इनकी आत्मकथा है गोल, ठीक है, उसे आप जरूर नोट कर लीजिए, पढ़िएगा, ये एग्जाम में पूछा गया। तो ये था कुछ 1936 का दौर। और 1936 से जब हम आगे बढ़ते हैं तो अब हम देखते हैं यहाँ पे हमें देखने मिलता है इस टेबल में कि 1940, 44 दो दफ़ा Olympic स्थगित हो गए द्वितीय विश्व युद्ध के कारण। आगे बढ़ते हैं तो हमें देखने मिलता है 1948 का समय। 1948 में लंदन में हुए। देखिए ये हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि लंदन हमें दूसरी बार देखने मिल रहा है। इसके पहले हमें 1908 में लंदन देखने मिलता है, अब हमें देखने मिला 1948 में, और इसके बाद आप आगे बढ़ेंगे तो आगे देखने मिलेगा 2012 में। तो लंदन में Olympic तीन बार हुए। लंदन एकमात्र ऐसा शहर है अब तक का जिसमें तीन बार Olympic आयोजित कराए गए हैं, 1908 में, 1948 में और 2012 में। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है 48 वाला, क्यों? क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद हो रहा है एक तो पहली बात, ठीक है। दूसरा, दूसरा जो महत्वपूर्ण है वो ये कि भारत इसमें एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में सम्मिलित हो रहा है 1948 वाले में। अभी तक भारत जो है वो स्वतंत्र नहीं था, वो ब्रिटिश या ब्रिटिशर्स के सत्ता के अधीन था, ठीक है। पर इस बार वो एकदम स्वतंत्र फ्रीली आ रहा है क्योंकि अब हमें फ्रीडम मिल चुकी है। 15 अगस्त 1947 को हम फ्री हो चुके हैं। अब एक तीसरी सबसे बड़ी जो चुनौती है वो भारतीय परिदृश्य में क्या है, आप उसको देखेंगे। भारत अभी तक एक था, तो भारतीय जो प्लेयर्स हैं भाई, भारत पाकिस्तान दोनों एक थे, तो इनके प्लेयर्स कुछ इस हिसाब से साथ में वो कर रहे। तो यही सारे कारण है कि 1948 का Olympic इंपॉर्टेंट होता है और इसे हमें याद रखना है कि 1948 का Olympic लंदन में हुआ। देखिए 1948 में चुनौतियां क्या क्या थी वो तो आपको हमने बताया ही, बंटवारा हो चुका है भाई, प्लेयर्स यहाँ आधे आधे हो चुके हैं, तमाम चीज़ें हैं। इसके बावजूद भारत ने 1948 में भी हॉकी में गोल्ड लाया और ना केवल 1948 बल्कि 1952 में भी लाता है, तो ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। उन्नीस सौ बावन में आपको बता दें, देखिए 1948 में स्वतंत्रता पश्चात पहला गोल्ड लेकर के आ गए हम हॉकी में, बावन में भी लाए, छप्पन में भी लाए, लेकिन 52 में आपको एक और यूनिक मेडल देखने मिलता है। जी हाँ दोस्तों, उन्नीस सौ बावन की ये टेबल आप देखिए, गौर से देखिएगा आप टेबल, भाई वो हमें बिल्कुल एकदम स्कैन कर लेनी है, आप ये मान करके चलिए। मोस्ट ऑफ the important सारे क्वेश्चंस वहां पर दिए गए हैं, क्या क्या मेडल, अब तक का पूरा इतिहास, कौन कौन से मेडल, कौन कौन से पदक हमने देखे हैं। तो ये आपका उन्नीस सौ बावन में आप देखिए कुश्ती में एक कांस्य पदक लाया जा रहा है और ये किसके द्वारा, तो के डी जाधव के द्वारा। देखिए भारत को हॉकी में स्वर्ण पदक व खसाबा दादा साहब जाधव, ठीक है, खशाबा के डी खसाबा दादा साहब और जाधव ने कुश्ती में संतावन किलोग्राम में एक कांस्य पदक जीता था। आपको बता दें ये भारत का अब तक का प्रथम व्यक्तिगत पदक था भारतीय मूल के व्यक्ति के द्वारा। नॉर्मन प्रिजॉर्ड लेके आ रहे हैं उन्नीस सौ में, आप देख रहे हैं नॉर्मन प्रिजॉर्ड ला रहे हैं, दो मेडल ला रहे हैं, दो रजत ला रहे हैं, पर मैं आपको बता दूं वो अभी आपका वो काउंटिंग में भी नहीं था क्योंकि भारत तो गया ही नहीं ना, भारत का एक बंदा चला गया, पर भारतीय दल गया और प्रथम व्यक्तिगत मेडल उन्नीस सौ बावन में लाया जा रहा है। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। 1952 का कहां पर होता है, हेलसिंकी फिनलैंड में हो रहा है। और इसी दौरान देखिए भारत भी हॉकी में गोल्ड ला रहा है, ठीक है।
तो आप यहाँ इन्हें नोट कर लीजिएगा, इनका पूरा नाम के डी जाधव है, फुल फॉर्म है खसाबा दादा साहेब जाधव। इन्होंने संतावन किलोग्राम वर्ग में ये मेडल जीता है। देखिए बहुत कुछ है, बहुत कुछ चीज़ें हैं यहाँ से जुड़ी हुई, बहुत कुछ बातें हैं जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है इनके बारे में, के डी जाधव जी के बारे में, वो ये इनके पास दोस्तों फंड की बड़ी प्रॉब्लम थी। देखो भाई आज़ाद हुए हैं अभी अभी हम 1947, सोने की चिड़िया लूट ली गई है, ठीक है, कुछ नहीं बचा है, फंड मिल ही नहीं रहा है स्पोर्ट्स के लिए। जब वो Olympic में हम मेडल लाना प्रारंभ हुए हॉकी वगैरह में 1928, 32, 36 वाला दौर, मेजर ध्यानचंद लोग सोचिए उनके सामने एक ऑफर ये दिया जा रहा है हिटलर के द्वारा कि आ जाओ भाई हमारी टीम में, अच्छा खासा पैकेज, भयानक पैसा, आधाधुंध पैसा है, पावर है, रुतबा है, सब कुछ है। और एक तरफ भारत में आपके पास में हॉकी आप खेल रहे हैं, पैरों में जूते नहीं हैं, ठीक है, नंगे पैर भारतीय टीम उतर रही है, पैर में जूते ही नहीं। आज तो आप देखिए प्लेयर्स के पास में सारी व्यवस्थाएं, सारी सुविधाएं होती हैं, वो एक दौर ऐसा था। 1948 में ही आपको बता दें, 1948 वो समय जब अभी अभी सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में Olympic हो रहा है, तो Olympic परिदृश्य में यदि देखें तो आपको बता दें कि उसी दौरान पैरालंपिक का भी प्रारंभ होता है, लेकिन उनका नाम पैरालंपिक गेम्स नहीं होता है। पैरालंपिक मतलब कि एक ऐसे गेम जो दिव्यांगों या विकलांगों के लिए खेले जा रहे हैं। दरअसल में होता क्या, दरअसल में होता यह है दोस्तों कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद बहुत सारे स्पोर्ट्समैन हैं जिनके शरीर के अंग भंग हो चुके हैं, मतलब किसी के हाथ नहीं रह गए, किसी के पैर नहीं रह गए, पर वो स्पोर्ट्समैन है। स्पोर्ट्स कोटे से आप देखते हैं भर्ती होते हैं सेना वगैरह में, सेना में रहते हुए भी आखिर मेजर ध्यानचंद कौन है, सेना में ही हैं और हॉकी के प्लेयर हैं। तो उस दौरान ऐसे बहुत सारे प्लेयर्स थे जिनने ये बातें सामने रखी और उसके फलस्वरूप एक गेम होते हैं 1948 में जिसे कहा जाता है इंटरनेशनल व्हील चेयर गेम्स, और यही इंटरनेशनल व्हील चेयर गेम्स आगे चल करके हमें 1960 में पैरालंपिक गेम की तरह देखने मिलते हैं। That's it. तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। हालांकि जब हम पैरालंपिक पढ़ेंगे तब भी इसकी चर्चा करेंगे। अभी फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं। तो उन्नीस सौ बावन हेलसिंकी का आपको बता रहे थे, के डी जाधव जी के बारे में बता रहे थे। इनके पास फंड की बड़ी प्रॉब्लम थी, पैसे नहीं थे, तमाम समस्याएं थी, और उन्होंने प्रिंसिपल को अपने जो स्कूलिंग के दौरान उनके प्रिंसिपल थे उनको अपना घर गिरवी रखा। गिरवी रख के जो चंद पैसे मिले उन पैसों के थ्रू वो Olympic में पहुंचते हैं। और उसके बाद हालांकि उन्नीस सौ बावन के बाद आपको बता दें कि 1952 के बाद उन्हें भारतीय जो देश है, भारत है, भारत का उन्हें बहुत सपोर्ट मिला, ठीक ठाक चीज़ें मिली, फंड मिला, सब तमाम मिला, पर अंतिम दौर उनका फिर से बहुत ही गलत गुजरा। आपको बता दें वो पेंशन के लिए, वो पैसों के लिए, वो सारी चीज़ों के लिए बहुत मोहताज रहे। और एक तो ऐसा मोमेंट आया जब उनकी स्टोरी पढ़ते हैं हम तो हम पाते हैं एक ऐसा दौर भी आया उनकी ज़िंदगी का जब उन्हें प्रमाणित करना पड़ रहा है कि भाई मैं जाधव हूँ, मैं ही वो व्यक्ति हूँ, ये भी लोग मानने तैयार नहीं हो रहे थे। तो अंतिम समय उनका खैर ठीक नहीं गुजरा। बहरहाल उन्नीस सौ बावन के बाद में उन्नीस सौ छप्पन आता है, 1956 में भी भारत हॉकी में गोल्ड लेकर के आता है। ये यात्रा हमारी ठीक ठाक चली रही है। फिर 1960 का दौर, 1960 में आपको बता दें रोम इटली में हो रहा है। देखिए टेबल में आप ध्यान से देखिएगा तो 1960 का कहाँ हो रहा है, रोम इटली में हो रहा है। और इससे जुड़ा हुआ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये कि पहली बार Olympic खेलों का टीवी पर प्रसारण हमें देखने मिलता है, पहली बार। ठीक है, कुछ महत्वपूर्ण मुद्दे हैं, उन्हें आप नोट कर लीजिएगा। 1960 के रोम Olympic में ही आप पाएंगे प्रथम पैरालंपिक खेल का आयोजन किया गया। ठीक है, पहला पैरालंपिक। तो देखो इन सारी चीज़ों को याद रखना बहुत आसान है। कैसे? पैरालंपिक, पैरालंपिक जैसा कि मैंने पहले बताया, इसे इंटरनेशनल व्हील चेयर गेम्स के नाम से 1948 में प्रारंभ किया गया। और इसी पैरालंपिक में आप देखिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है, Olympic देखने के लिए भीड़ जुड़ रही है यार, Olympic के लिए तो पैरालंपिक है जिसमें विकलांग, जिनके किसी के पास हाथ नहीं है लेकिन वो भाई पैर नहीं है लेकिन वो दौड़ रहा है, तो अब ऐसी चीज़ के लिए लोग भीड़ उमड़ेगी देखने के लिए। तो अब इतने सारे लोग आ रहे हैं, तो इटली रोम छोटा सा देश है, छोटी सी जगह है, उन्होंने बोला भाई ये चीज़ हम नहीं, सारे लोगों को हम कैसे देख कर पाएंगे, तो उन्होंने टीवी पर प्रसारण कर दिया। तो ये हमारे याद रखने का एक तरीका हुआ कि टीवी पर प्रसारण 1960 में। दूसरी चीज़, किसी के पास पैर नहीं लेकिन वो दौड़ रहा है, तो हमें, हम नॉर्मल व्यक्ति को देखेंगे तो हमारा हो सकता है हम नॉर्मल रहें, पर ऐसों को देख करके हमारा भाई पूरा रोम रोम खड़े हो जाते हैं। तो ऐसे हमने याद रख लिया कि 1960 का कहाँ पर होता है, रोम में होता है। तो ये हमारे याद रखने का तरीका है, ये सारी चीज़ें हो गई। इसके बाद आपको बता दें, भारत को हॉकी में ये लगातार हमें गोल्ड मिल रहा था, पर ये पहली दफ़ा है कि हमें सिल्वर मिला, हमें गोल्ड नहीं मिला। गोल्ड एक्चुअल में इसलिए नहीं मिला क्योंकि पाकिस्तान इस समय पे विजेता हुआ। पाकिस्तान ने भारत को 1-0 से हरा करके हॉकी में गोल्ड यहाँ पर हथिया लिया। तो that's it, ये आपका ये सारे पॉइंट यहाँ क्लियर होते हैं। इसके अलावा 1960 का मसला एक और बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक यहाँ पर वो ये कि भाग मिल्खा भाग मूवी। जी हाँ दोस्तों, मिल्खा सिंह, मिल्खा सिंह इसमें फोर्थ रैंक पर रहते हैं। और आपको बता दें अब तक के इतिहास में जहां तक हम देख पा रहे हैं एथलेटिक्स में भारत की ओर से, ठीक है, फाइनल में अपनी रैंक रखने वाले, फाइनल में पहुंचने वाले ये पहले ही हैं। तो आप यहां पर देखेंगे ये नाम इंपॉर्टेंट है, Olympic में एथलेटिक्स स्पर्धा के फाइनल में पहुंचने वाले प्रथम भारतीय मिल्खा सिंह थे, जिन्होंने 1960 के रोम Olympic के 400 मीटर दौड़ में चौथा स्थान प्राप्त किया। आपको बता दें इसके पहले इन्होंने कॉमनवेल्थ में और एशियन गेम्स में गोल्ड हासिल किया हुआ था इसी 400 मीटर दौड़ में, इसमें उनका चौथा रैंक था। मिल्खा सिंह, इन पर एक मूवी बनी भाग मिल्खा भाग, जिसका जो मुख्य किरदार है वो अभिनय उसमें किया फरहान अख्तर ने। तो ये सारे इंपॉर्टेंट बिंदु हैं। आगे बढ़ते हैं हम। तो ये थी 1960 की यात्रा और अब हम देखते हैं 1964 में, 1964 में टोक्यो जापान में हो रहा है। तो यहाँ इंपॉर्टेंट यह है कि पहली बार एशियन कंट्रीज में Olympic कंडक्ट कराया जा रहा है, Olympic हो रहा है। ठीक है, कहां पर हो रहा है? एशिया में हमें देखने मिला, टोक्यो जापान में। तो इसे आप नोट कर लीजिएगा, इसे हाईलाइट कर लीजिएगा। इसके अलावा आपको बता दें 1964 में भारत ने हॉकी में गोल्ड जीत लिया। अब होगा अड़सठ बहत्तर वाले, ठीक है। अब उस दौरान आप पाएंगे कि हाँ भाई आगे हमें ब्रॉन्ज मिलते हैं, सब तमाम चीज़ें होती हैं। और इसके बाद आगे चल करके 1980 वाला हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि भारत को वहां पर हॉकी में गोल्ड मिल जाता है, ठीक है, और वो लास्ट गोल्ड है, उसके बाद भारत को गोल्ड नहीं मिला। खैर, तो ये सारे पॉइंट थे, सारे महत्वपूर्ण बिंदु थे, इन्हें हमने देखा। आगे बढ़ते हैं, 1984 में आप हाईलाइट रखिएगा, 1984 में एक पॉइंट आप नोट कर सकते हैं अगर आपकी बुक में नहीं है, वो ये है कि पहली बार इसमें हमें देखने मिलता है पीटी उषा सम्मिलित, ठीक है, पीटी उषा 110 मीटर बाधा दौड़ में फोर्थ रैंक इनने हासिल की थी 1984 में, ये भी इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ चौरासी में अब देखिए फर्स्ट सेकंड थर्ड रैंक ना होने के कारण ना गोल्ड मिला, ना सिल्वर मिला, ना ब्रॉन्ज मिला। इस कारण से ये फैक्ट इसमें नहीं इंक्लूड किए गए, ठीक है, क्योंकि इसमें चुनिंदा तथ्यों को रखा जाता है। पर आपको बता दें ये भी महत्वपूर्ण है, पीटी उषा जिन्हें उन उड़न परी के नाम से हम जानते हैं, इन्होंने फोर्थ रैंक हासिल करी। मिल्खा सिंह ने भी फोर्थ रैंक हासिल की थी। तो ये सारे इंपॉर्टेंट बिंदु हैं, इन्हें आप नोट कर लीजिएगा। हम आगे बढ़ते हैं अगला। अब इस टेबल में दोस्तों हमारे लिए बाकी बहुत कुछ विशेष बचा नहीं है। हमारे लिए अब ये है कि भाई हम एक दो तथ्यों को और इसमें देख सकते हैं जो विशेष हैं, पर इस टेबल की जब हम बात करते हैं, इस टेबल में अब हमारे लिए बहुत विशेष कुछ भी नहीं। अब हमें सिर्फ और सिर्फ इसे कुछ इस लिहाज में पढ़ना है। जैसे हम देखें जो रिसेंट वाला है, हमें देखने मिलता है बत्तीसवां वाला जो Olympic है, ठीक है, वो कहाँ पर हुआ? 2020 का टोक्यो में हुआ, इसको आप याद रखिए, जो 2021 में हो पाया, ठीक है, चूंकि कोविड के चलते। तैंतीसवां 2024 पेरिस फ्रांस में। फिर चौंतीसवां हम देखते हैं तो ये होगा आपका लॉस एंजल्स यूएसए में 2028 में, और इसके बाद में आप देखते हैं पैंतीसवां 2032 ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में। तो ये पूरे टेबल की एक जो महत्वपूर्ण पॉइंट है वो कंप्लीट होते हैं। अब इनसे जुड़े हुए कुछ और विशेष तथ्यों की यदि हम बात करें तो उन्हें भी हम एक नज़र देख लेते हैं। आपके सामने है महत्वपूर्ण तथ्य, जिसमें सबसे पहला है Olympic खेलों में शपथ ग्रहण करने की परंपरा 1920 के एंटवर्प Olympics. देखिए हम ये पहले पढ़ चुके हैं भाई, ठीक है, ये हमारा कंप्लीट है। अच्छा, 1920 में ही भारत ने कदम रखे, तो भारत जब पहुंचा तो उनने शपथ ली, शपथ ली कि अब आए हैं तो अब हम ठीक ठाक यहाँ पे रुकेंगे ही प्रॉपर तरीके से। और आपने देखा 1928 से हमने मेडल जीतने स्टार्ट कर दिए। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, Olympic खेल समारोह में शुभंकर की परंपरा 1968 के शीतकालीन Olympic से प्रारंभ होती थी कि 1968 को आप हाईलाइट रखिएगा। नेक्स्ट 1972 अगला है ग्रीष्मकालीन Olympic में शुभंकर की परंपरा की शुरुआत उन्नीस सौ बहत्तर के म्यूनिख जर्मनी Olympic से हुई। अगला है मार्च पास्ट, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। Olympic के उद्घाटन समारोह में मार्च पास्ट में यूनान की टीम सबसे आगे होती है और मेजबान देश की टीम सबसे पीछे रहती है। बाकी देशों की टीमों का स्थान अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों के क्रम में होता है। सबसे आगे यूनान को रखेंगे और सबसे लास्ट में उसको रखेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए अभी जापान में हुआ टोक्यो में, तो जापान की टीम सबसे पीछे, यूनान की टीम सबसे आगे और बाकी बीच में। That's it. Next, Olympic खेलों का टीवी पर पहला व्यवस्थित प्रसारण, विस्तृत प्रसारण 1960 के रोम हुई, हमने पहले ही पढ़ लिया कि भाई 1960 के रोम Olympic में ये हुआ। नेक्स्ट, उन्नीस सौ बहत्तर के म्यूनिख Olympic में फिलिस्तीनी आतंकवादी हमलों के कारण 11 इजरायली एथलीट मारे गए। ये अब तक का सबसे दुखद था, पहली बार था और अंतिम बार था, इसके बाद कभी भी ऐसा नहीं हुआ। सुरक्षा व्यवस्था बहुत अच्छी अब रखी जा रही है। नेक्स्ट है, एक ही Olympic में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाले पुरुष खिलाड़ी यूएसए के तैराक माइकल फेल्प्स हैं। दोस्तों माइकल फेल्प्स कहाँ से हैं ये पूछा जाता है, यूएसए से है। इनका संबंध किस खेल से है तो तैराकी से है, ठीक है। और इनसे जुड़े हुए देखिए और अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों में आप इसी पैराग्राफ में देख पा रहे हैं, गोल्डन शार्क के रूप में इन्हें जाना जाता है। 2008 के बीजिंग Olympic में इन्होंने 8 गोल्ड जीते थे, ठीक है, जो अपने आप में एक Olympic में सर्वाधिक है एक पर्टिकुलर व्यक्ति। नेक्स्ट आप इसमें देखिएगा सारी चीज़ों को छोड़ते हुए सबसे लास्ट में जब आप जाएंगे तो आप पाएंगे इन्होंने टोटल 28 मेडल्स जीते हुए हैं, जो किसी व्यक्ति द्वारा सर्वाधिक Olympic पदक जीतने का रिकॉर्ड है, ठीक है। नेक्स्ट है, अगला आपका यहाँ पर है, किसी Olympic में सर्वाधिक 55 स्वर्ण पदक जीतने का विश्व रिकॉर्ड रूस का है। रूस ने 55 स्वर्ण पदक 1988 में सियोल Olympic में जीते थे। ठीक है, 55 गोल्ड, वो ऑल ओवर मेडल्स की नहीं, सिर्फ गोल्ड की बात की जा रही है एक टीम के द्वारा, एक देश के द्वारा, तो वो रूस ने यहाँ पर 1988 के सियोल Olympic में जीता हुआ था। और बाकी तथ्य जितने भी हैं वो हमने कंप्लीट किए हुए हैं। कुछ और अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों में यदि हम जाएँ तो आप देख पा रहे हैं Saudi Arab, Qatar, Brunei, London Olympic 2012 में पहली बार महिला एथलीट भेजे। ये वो देश हैं जिन्होंने 2012 तक अभी तक में महिलाओं को नहीं भेजा था। आपको बता दें Olympic में पहली बार महिला 1900 में आई, ठीक है, महिला प्लेयर्स, महिला एथलीट्स, ये सब आए 1900 में, 1900 से लगातार आ रहे थे। पर सऊदी अरब, कतर और ब्रुनेई, ये तीन वो देश हैं जिनको महिलाओं को भेजने में वर्ष 2012 तक का समय लग गया, मतलब 2012 तक वहाँ महिला उन टीमों की तरफ से नहीं आई हुई थी। बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है 100 मीटर 200 मीटर दौड़ों में लगातार तीन Olympic, बीजिंग, लंदन और रियो Olympic में गोल्ड मेडल जीतने का श्रेय उसैन बोल्ट को है। इसे आप नोट कर लीजिएगा। इनसे पहले कॉल लुइस थे। नेक्स्ट है Olympic खेलों में भाग लेने वाली प्रथम भारतीय महिला खिलाड़ी मैरी लीला राव। और अगला है लंदन पहला ऐसा शहर है जो कि हम पढ़ चुके हैं जिसने तीन बार Olympic कराए। कब कब? 1908, 1948 और 2012 में। तो ये था दोस्तों मुख्य तौर पर Olympic के आंकड़ों से संबंधित जो महत्वपूर्ण डाटा है, जो हमने अभी तक के इतिहास में जो अब तक हुए उनके बारे में आपसे चर्चा की। ये हमारा सेकेंड पार्ट था। आपको बता दें हम बहुत जल्द थर्ड पार्ट लाएंगे जिसमें हम चर्चा करेंगे टोक्यो Olympic 2020 के बारे में, उनसे जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वो सब हम देखेंगे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों स्तर पर। उसके बाद हो सकता है उसी में अंत में हम भारत के अब तक के टोटल मेडल्स की चर्चा कर लें या उसके लिए एक सेपरेट वीडियो लेकर के आएं। तो यहाँ पर अब हमारा Olympic जो है अपनी समाप्ति की ओर, चूंकि हमने Olympic के सेकेंड पार्ट में ऑलमोस्ट सब कुछ पढ़ लिया, अब हमारा मुख्य जो केंद्र पर रहेगा वो रहेगा टोक्यो Olympic 2020। तो चलिए ठीक है, आज आपसे विदा लेते हैं, मुलाकात जल्द तीसरे पार्ट में। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।